Jaipur में सामाजिक संस्थाओं की ओर से रोजी रोटी अभियान के तहत पी एम और सी एम के नाम जिला कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा और लॉकडाउन में भूख प्यास और दुर्घटनाओं में करीब छह सौ सत्तर से अधिक लोगों की हुई मौत पर ध्यान आकर्षित किया। साथ ही देश विदेश के हर नागरिक को दस किलो अनाज, डेढ़ किलो दाल और तेल देने की मांग की और लॉकडाउन में बेरोजगार हुए श्रमिकों के लिए राज्यों में तीस जून तक निःशुल्क परिवहन और केंद्र सरकार से मुफ्त ट्रेन चलाने की मांग की। इसी के साथ केंद्र और राज्य सरकार से मजदूरों को रोजगार, पूरा वेतन और बेरोजगारी भत्ता देने की भी मांग की।
ये प्रधानमंत्री और राज्य के मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन है, जिसमें हम मुख्य तौर पर पूरे देश भर के अंदर भूखमरी से करीबन आठ सौ से अधिक व्यक्तियों की मरने की सूचना है। वो अलग अलग जगह लॉक टाइम लॉकडाउन में उनकी मृत्यु हुई है और उसमें कहीं ट्रेन है, कहीं यात्रा है, कहीं सड़क है या कहीं घर है। इन तमाम चीज़ों को देखते हुए सरकार की तरफ से जो सबसे बड़ी खामी रही है, भारत सरकार ने सभी को राशन देने की व्यवस्था नहीं करी है। एन एफ एस ए में जो स्वीकृत लोग हैं केवल उन्हीं को राशन है जो उनसठ प्रतिशत तक है, मोटा मोटा आंकड़ा। तो ये जो आंकड़ा है वो पूरे के पूरे परिवारों को और पूरे देश के गरीब लोगों तक राशन नहीं पहुंचाता है। लॉकडाउन में कमर टूट चुकी है और हमारी मांग है मुख्य तौर पर कि सबको राशन दिया जाए।
जितने भी प्रवासी मजदूर हैं, ये ज़्यादातर जो लोग मरे हैं वो प्रवासी मजदूर मरे हैं। अभी भी बहुत सारे लोग कई जगह पे फंसे हुए हैं। तो सबसे पहले हमने दो मिनट का मौन धारण करके इस कार्यक्रम की शुरुआत की है कि जितने भी मजदूर अभी फंसे हुए हैं उनको सुरक्षित फ्री में भारत सरकार ट्रेन से, बस से, जैसे भी उनके घर पहुंचाए और वहां पे उनके काम की, उनके खाने की व्यवस्थाएं करे। हर मजदूर को, जो जितने भी प्रवासी मजदूर हैं उनको पैसा दिया जाए। इस तरह की ये सारी मांगों को लेके केंद्र सरकार से और राज्य सरकार से भी कि जो प्रवासी मजदूर वापस राजस्थान में आए हैं उनके लिए काम की।
पाली के